एक बार की बात है एक गाव में पती-पतनी, रमा और अशोक रहते थे वो बहुत मैंती थे कोई भी छोटा-मोटा काम करके अपना जीवन गुजरा करते थे अजी सुनिये, दिवाली आने वाली है आप शहर से कुछ पटाकी लाकर बेज दीजे इससे थुड़े पैसे भी कमा लेंगे हा रमा, तुम ठीक कहती हो मैं कली जाकर शहर से पटाके ले आता हूँ दूसरे दिन अशोक शहर के लिए अपनी साइकल पर निकल गया शहर में बीडबार होने की वज़े से अशोक को देरी हो जाती है और उसको गाउं में जाते जाते रात हो जाती है वो जल्दी जाने के चक्कर में जंगल का रास्ता ले लोता है क्योंकि वो छोटा होता है उसी जंगल में काफी अंदेरा होता है और वो रास्ता काफी खतरनाक भी होता है बीक चंगल में जैसे ही अशोप पहुंचता है कि उसकी साइकल बारी हो जाती है और वो देखता है कि साइकल पंचर हो गई ए राब इस साइकल को अभी इसी वक्त पंचर होना था एक तो मैं वैसे ही लेट हो गया हूँ वो साइकल को खड़ी करे ठीक करने की कोशिश करता है लेकिन उसे इस बाग का कोई अंदाजा नहीं था कि वहाँ अचानक साइकल पंचर कैसे हो सकती है वही पास में एक बेड़ पर एक चुड़ेल मैठी होती है जिसने उसकी साइकल को पंचर की थी वो अशोक पुर्तम करने लगती है और देखती है कि अशोक के थेले में बहुत सारे पटाके है उसका मन ललचाता है और वो अशोक के पीछे-पीछे गाउं की ओर चल देती अशोक अपने गर पहुंच कर खाना खाकर सो जाता है देर रात को जब अशोक सो रहा होता है तो चुडेल चुपके से अशोक का थेया उठानाती है अरे वाँ, ये तितने अच्छे-च्छे पटाके ये पटाके बहुत पसंद है हाहाहाहा, मैं अभी इन सब को जलाती हूँ बहुत बजा आएगा चुडेल उसमें से पटाके निकालकर जलाती है और देख देखकर खुश होती है पटाकों की आवाज सुनकर अशोक और रमा दोनों ही उठ जाते है अरे, इतनी रात को कौन पागल है जो पटाके जला रहा है दोनों बाहर जाकर देखते है कि उनका थेला सड़क पर पड़ा है और उसमें से कुछ पटाके बाहर निकले हुए है अरे, देखो, आपका थेला यहां सड़क पर कैसे आया? मुझे क्या पता? कोई चोर आया होगा, जो यहां रखकर भाग गया होगा अशोक बचे हुए पटाके समेट कर ले आता है और चुडेल वहां से चली जाती है फिर वो गाउ में गुमती रहती है तब भी उसे एक हलवाई की दुकान दिखाई दे दी है और वो उसमें बहुत सारी मिठाई देखकर खुश हो जाती है अरे वा इतनी सारी मिठाई मैंने अपने जीते जी कभी नहीं देखी आज तो मैं सारी की सारी खा जाऊंगी चुडेल दुकान में गुश जाती है वहां बहुत सारी मिठाई देखकर ललचाती है देखते ही देखते चुडेल दुकान की आधी मिठाई या खा जाती है तब ही दुकानदार दुकान बन करके चला जाता है और चुडेल फिर गाउं में बटकने लगती है गुमते गुमते उसे एक साड़ी की दुकान दिखाई देती है और वो उसमें गुज जाती है चुडेल को वहाँ एक साड़ी बहुत पसंदाती है और उसे देख कर बहुत खुश होती है उसने सोचा कि क्यों ना इसको पहन कर देखू चुडेल कांच के सामने साड़ी को देख रही थी कि तभी पीछे से उसे दुकान के मालिक में देख लिया उसे चुडेल तो दिखाई नहीं दी लेकिन हवा में जूलती होई साड़ी दिखाई दी वो समझ गया और भाग कर गाओं के तांतरिक को पकड़ लाया और उसको सारी बात बताई तांतरिक को सब पता चल गया उसने बोला कि सबसे पहले दुकान का दर्वाजा बन करो दुकानदार दुकान का दर्वाजा बन कर देता है और तांतरिक कुछ मंतर पड़ता है जिसे चुडेल उसके सामने आ जाती है मा तुझे बश्म कर दूँगा तांतरिक चुडेल पर भभूर डालता जा रहा था मुझे मत मारो मैंने तुमारा क्या भी गाड़ा है तु यहां क्यों आई है किसकी जान लेना चाहती है मैं तो बस इस पटाके वाले के पीछे पीछे इस गाउं तक चली आई बहुत शाक होता है लेकिन दिवाली के दिन ही मेरी मृत्यू हो गई और मैं चुडेल बन गई और जब तक मैं दिवाली नहीं मना लेती मेरी आत्मा को शांती नहें मिलेगी जैसे ही दिवाली आती है सभी गाउवाले चुडेल के साथ दिवाली मनाते है उसे पठाके जलाने के लिए देते है और मिठाई भी खिलाते है और कपड़े भी देते है देखते ही देखते पठाके चलने लगते है और मिठाई भी खत्म हो जाती है क्योंकि चुडेल गायब होती है तो किसी को दिखाई नहीं देती ये सारी खुशी मना कर गाउवालों के आखों में आसु आ जाते है तभी चुडेल की आत्मा को भी शांती मिल जाती है और वो वहां से सदा सदा के लिए चली जाती है